क्या आप भी इस बार मैट्रिक का एग्ज़ाम देने वाले हैं? तो अगर हाँ तो यह वीडियो है आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में जो बताया गया है वह प्रत्येक साल रिपीट होने वाले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो प्रत्येक साल एग्जाम में पूछा जाता है। तो अगर आप इसको बढ़िया से याद कर लेते हैं तो आपसे एग्जाम में आने वाले एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं छूटेगा। तो आइए हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, बीस के दांत के लेखक कौन है? यानी बीस के दांत जो दिया हुआ है हमारे पाठ्य पुस्तक में, उसके लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए नलिन बिलोचन शर्मा। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए नलिन बिलोचन शर्मा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बीस के दांत कैसी कहानी है? यानी बीस के दांत जो कहानी दिया गया है हमारे पाठ्य पुस्तक में, वह किस प्रकार की कहानी है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी मनोवैज्ञानिक। बीस के दांत मनोवैज्ञानिक कहानी है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बीस के दांत समाज के किस वर्ग की मानसिकता उजागर करती है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य वर्ग। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य वर्ग की मानसिकता बीस के दांत पाठ उजागर करती है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे चोर डाकू बनते हैं, किस कहानी से ली गई है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए बीस के दांत से ली गई है। यह पंक्ति बीस के दांत कहानी से ली गई है। अगर पूछेगा यानी यह जो कथन दिया हुआ है वह किस पात्र ने कही है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाता, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाता सेन साहब। इस बात को सेन साहब ने कहे हैं। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, दारिश नामक के सोने के सिक्के से भरा घड़ा किसे मिला था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग्स। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा। आप इन सभी क्वेश्चन को एकदम रट लीजिए, क्योंकि इस बार एग्जाम में यही आने वाला है, इससे बाहर एक भी नहीं आएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत कहाँ बसता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी गांव में, यानी पाठ के अनुसार भारत गांव में बसता है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, फ्रेडरिक मैक्स मुलर किस पाठ के रचयिता हैं? यानी फ्रेडरिक मैक्स मुलर के द्वारा कौन सा पाठ लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी भारत से हम क्या सीखे। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवन प्रतीक है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी पांचवी वृत्ति के। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए 1907 ईस्वी में। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा 1907 ईस्वी में। अगर पूछेगा कहाँ हुआ था तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में हुआ था हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म 1907 ईस्वी में। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी किस निबंध के रचयिता हैं? यानी इसमें से कौन सा निबंध है जो हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, नाखून क्यों बढ़ते हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत में नागरी लिपि के लेख कब से मिलने लगते हैं? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए आठवीं सदी से। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा आठवीं सदी से। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिले हैं? यानी नागरी लिपि के जो आरंभिक लेख मिले हैं वह कहाँ से मिले हैं? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी दक्षिणी भारत से। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा दक्षिणी भारत से। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि के मुद्रण के टाइप कब बने? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी दो दशक के पहले। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा दो दशक के पहले। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बहादुर को कितने रुपये की चोरी का इल्जाम लगाया था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी ग्यारह रुपये का। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बहादुर लेखक के घर से अचानक क्यों चला गया? यानी जो बहादुर था वह लेखक के घर से अचानक क्यों चला गया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण। यानी जब उसके लेखक तथा उसके घर वालों के जब परिवार में परिवर्तन हुआ तो उसके कारण बहादुर अचानक चला गया। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बहादुर कहानी के कहानीकार कौन है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी अमरकांत। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी माँ की मार के कारण। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा माँ की मार के कारण। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, जातीय अस्मिता की दृष्टि से इतिहास का प्रवाह कैसा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी विच्छिन्न और अविच्छिन्न दोनों।
तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था में संभव है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी समाजवादी व्यवस्था। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, परंपरा का मूल्यांकन पाठ के लेखक कौन है? यानी परंपरा का मूल्यांकन पाठ है किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C Ramvilas Sharma. Correct option है ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार थे? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी सातवीं पीढ़ी। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा सातवीं पीढ़ी के। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, जब पंडित बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला तब उनकी उम्र क्या थी? यानी किस उम्र में पंडित बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सत्ताईस वर्ष की उम्र में। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा सत्ताईस वर्ष की उम्र में। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हुआ था। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए लखनऊ। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, जीत जीत मैं निरखत हूँ पाठ का संबंध किससे है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी बिरजू महाराज। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा बिरजू महाराज। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, अविन्यो में 19 दिनों के प्रवास के दौरान लेखक ने कितने गद्य की रचना की? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सत्ताईस। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, द मादामोजेल द अविन्यो किसकी कृति है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी यानी पिकासो। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा ल मादामोजेल द अविन्यो पिकासो की कृति है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ला शत्रुज का धार्मिक उपयोग कब से कब तक होता रहा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक।
इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मछली कहानी में किस वर्ग का चित्रण है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी निम्न मध्यवर्गीय परिवार। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा निम्न मध्यवर्गीय परिवार। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मछली पाठ के लेखक कौन है? यानी मछली पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी विनोद कुमार शुक्ल। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा विनोद कुमार शुक्ल। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मछली कहानी में किस वर्ग का जीवन वर्णित है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य वर्ग। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा मध्य वर्ग। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी व्यक्ति चित्र। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा व्यक्ति चित्र। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खान के साथ है किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी मुहर्रम। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा मुहर्रम। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, नौबत खाने में इबादत पाठ के लेखक कौन है? नौबत खाने के में इबादत पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी यतीन्द्र मिश्र। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा यतीन्द्र मिश्र। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खान का जन्म कहाँ हुआ था? यानी बिस्मिल्लाह खान कहाँ पैदा हुए थे? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी डुमराव में। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा डुमराव। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, आध्यात्मिक शिक्षा से गांधी जी का क्या अभिप्राय है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी हृदय की शिक्षा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा हृदय की शिक्षा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका प्रवास कब से कब तक था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से उन्नीस सौ चौदह ईस्वी तक। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के अनुसार उत्तम व बढ़िया शिक्षा क्या है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी अहिंसक प्रतिरोध। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा अहिंसक प्रतिरोध। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, शिक्षा और संस्कृति पाठ के लेखक कौन है, यानी शिक्षा और संस्कृति पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी महात्मा गांधी। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा महात्मा गांधी। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हरिरास किसकी रचना है, यानी हरिरास किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा गुरु नानक। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा गुरु नानक। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, वाणी यानी बोली कब विष के समान हो जाती है, यानी वाणी कब विष के समान हो जाती है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए राम नाम के बिना। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा राम नाम के बिना। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक के की रचना है, यानी इनमें से कौन है जो गुरु नानक की रचना है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी जो नर दुख में दुख नहीं माने। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा, यह है गुरु नानक की रचना। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, कवि ने माली मालिनी किसे कहा है, यानी प्रेम आईनी श्री राधिका कवि ने किसे माली मालिनी कहा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी कृष्ण और राधा को। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा कृष्ण राधा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, रस खान के रचना काल के समय किसका राज्यकाल था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा जहांगीर। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, रस खान के प्रेम ऐनी किसे कहा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी राधा। राधा को रस खान ने प्रेम ऐनी कहा है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा राधा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, घनानंद की भाषा क्या है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रज भाषा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा ब्रज भाषा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, कवि ने पर्जन्य किसे कहा है, यानी कवि ने किसको पर्जन्य कहा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी बादल को। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा बादल। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, घन आनंद जीवनदायक हौ कुछ मिरियों पीर हिये परसों में किस कवि का नाम आया है, यानी इस पंक्ति में कौन से कवि का नाम आया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी घनानंद। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आया है घन आनंद, यहीं पर इनका नाम छिपा हुआ है घनानंद। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रेम घन अपना आदर्श किसे मानते थे? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी भारतेंदु हरिश्चंद्र को। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रेम घन अपना आदर्श भारतेंदु हरिश्चंद्र को मानते थे। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी किस कवि की रचना है, यानी स्वदेशी किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी प्रेम घन। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा प्रेम घन, स्वदेशी प्रेम घन के द्वारा लिखा गया है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रेम घन किस युग के कवि थे, यानी प्रेम घन किस युग के कवि थे? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी भारतेंदु युग। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा भारतेंदु युग। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, कवि प्रेम घन के अनुसार भारत में आज कौन सी वस्तु दिखाई नहीं पड़ती है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए भारतीयता। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा भारतीयता। कवि प्रेमघन के अनुसार आज भारत में भारतीयता जैसी वस्तु नहीं दिखती है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत माता कविता में भारत का कैसा चित्र प्रस्तुत किया गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी यथातथ्य। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा यथातथ्य। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत माँ के श्रेष्ठ मुख की तुलना कवि ने किससे की है? यानी भारत माता कविता में कवि ने भारत माँ की श्रेष्ठ मुख की तुलना किससे से की है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी छाया युक्त चंद्र। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा छाया युक्त चंद्र। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत माता किस कवि की रचना है, यानी भारत माता किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी सुमित्रा नंदन पंत। भारत माता कविता सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा लिखा गया है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, पंत जी की भारत माता कहाँ की निवासिनी है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए ग्राम वासिनी। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा ग्राम वासिनी। पंत जी की भारत माता ग्राम वासिनी है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, दिनकर की किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? यानी रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी उर्वशी। उर्वशी कृति के लिए रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मिट्टी की अवोध मूर्ति कौन है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी जनता। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा जनता। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, जनतंत्र का जन्म के कवि कौन है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी रामधारी सिंह दिनकर। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, यानी जनतंत्र का जन्म रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखा गया है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, जनतंत्र में कवि के अनुसार राजदंड क्या होंगे? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी फावड़े और हल। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा फावड़े और हल। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा किसान मजदूर। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा किसान मजदूर। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हिरोशिमा के कवि कौन है? यानी हिरोशिमा जो लिखा हुआ है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा अज्ञेय। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, अज्ञेय का जन्म कब हुआ था? यानी अज्ञेय एक कवि है, वह लिखे हैं हिरोशिमा जो कविता है उसको लिखे हैं, यानी इनका जन्म कब हुआ था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी सात मार्च 1911 ईस्वी में। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा सात मार्च 1911 ईस्वी को। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, एक वृक्ष की हत्या में कवि शहर को किससे बचाने की बात करता है? यानी यह जो कविता दिया हुआ है एक वृक्ष की हत्या, उसमें कवि ने शहर को किससे बचाने की बात कर रहा है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी नादिरों से। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा नादिरों से। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, एक वृक्ष की हत्या कविता किसकी काव्य संग्रह से संकलित है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी इन दिनों। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा इन दिनों, यानी इन दिनों काव्य संग्रह से यह एक वृक्ष की हत्या कविता संकलित है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, एक वृक्ष की हत्या के कवि कौन है? यानी एक वृक्ष की हत्या कविता किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी कुंवर नारायण। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा कुंवर नारायण। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, वीरेन डंगवाल को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? वीरेन डंगवाल जो हमारी नींद के रचयिता हैं, उसको किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ था? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, दुष्चक्र में सृष्टा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, गरीबी बस्तियों में क्या हुआ? यानी जो कविता दिया हुआ है हमारी नींद, उसमें बस्तियों में क्या हुआ? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, धमाके से देवी जागरण। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा, धमाके से देवी जागरण। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारी नींद के रचयिता कौन है? यानी जो हमारी नींद दिया हुआ है हमारे पाठ्य पुस्तक में पाठ है, वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, वीरेन डंगवाल। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारी नींद में नींद किसका प्रतीक है? यानी जो हमारी नींद जो कविता दिया हुआ है उसमें नींद जो है वह किसका प्रतीक है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, गफलत। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा गफलत। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, अक्षर ज्ञान एक कविता बच्चों के किस स्तर की शिक्षण प्रक्रिया से संबंधित है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन जाएगा ऑप्शन ए, प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा प्रारंभिक शिक्षण प्रक्रिया। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, अक्षर ज्ञान किस कवि की रचना है? यानी अक्षर ज्ञान जो कविता है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, अनामिका। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा अनामिका। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बच्चा कहाँ आकर थमक जाता है? यानी अक्षर ज्ञान कविता में जो बच्चा है वह कहाँ आकर रुक जाता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, ड़ पर आकर रुक जाता है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा ड़। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, लौट कर आऊंगा फिर कविता किस कवि द्वारा भावांतरित की गई है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रयाग शुक्ल। प्रयाग शुक्ल के द्वारा लौट कर फिर आऊंगा कविता सिर्फ भावांतरित किया गया है, लेकिन इस कविता के रचयिता हैं जीवनानंद दास। लेकिन इस कविता का भावांतरित प्रयाग शुक्ल ने किए हैं, लेकिन रचयिता हैं जीवनानंद दास। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रयाग शुक्ल। प्रयाग शुक्ल है लौट कर आऊंगा फिर कविता के भावांतरित किए हैं, लेकिन लिखे हैं जीवनानंद दास से।
तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, दूर चट्टानों की ठंडी गोद में यह पंक्ति किस कवि की पंक्ति है? यानी यह जो पंक्ति दिया हुआ है दूर चट्टानों की ठंडी गोद में, वह किस कवि की है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D Rainer Maria Rilke. इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा रेनर मारिया रिल्के। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा में भनु अनुवादित है? मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा से, सॉरी यहाँ पर से होगा, से अनुवादित है, यानी किस भाषा से मेरे बिन तुम प्रभु कविता को अनुवाद किया गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी जर्मन भाषा को से अनुवाद किया गया है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा जर्मन। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, दही वाली मंगम्मा कहानी किस लेखक के द्वारा रचित है? यानी दही वाली मंगम्मा जो कहानी है वह किस लेखक द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए श्रीनिवास। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा श्रीनिवास। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी के बड़े पुत्र का नाम क्या था? दही वाली मंगम्मा कहानी में लक्ष्मी के बड़े बेटे का नाम क्या था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए अच्युत। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मंगम्मा की बहू का क्या नाम है? यानी मंगम्मा जो है उसकी बहू का नाम क्या है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए नजमा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा नजमा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, बी आर नारायण ने किस कहानी का अनुवाद किया है? यानी बी आर नारायण जो है वह किस कहानी को अनुवाद किए हैं? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी दही वाली मंगम्मा। यानी दही वाली मंगम्मा जो है उसको बी आर नारायण ने अनुवाद किया है, लेकिन इस कहानी के रचयिता है श्रीनिवास से। यहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं, तो आप बढ़िया से इसको याद करिएगा। अनुवाद इस कहानी को किए हैं बी आर नारायण ने, इसके लेखक हैं श्रीनिवास से। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ढहते विश्वास से किस भाषा से अनुदित है? सॉरी यहाँ पे से होगा, से अनुदित है। यानी ढहते विश्वास से जो हमारे पाठ्य पुस्तक का चैप्टर है वह किस भाषा से अनुवाद किया गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी उड़िया। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा उड़िया।
तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ढहते विश्वास कहानी में किस राज्य को बाढ़ एवं सूखा से प्रभावित दिखाया गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा उड़ीसा। सॉरी, यहाँ पे उड़िया लिखा हुआ है, यहाँ पर होगा उड़ीसा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा उड़ीसा। यहाँ पर आप इसको सुधार कर लीजिएगा, यहाँ पर होगा उड़ीसा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ढहते विश्वास से कहानी किस लेखक द्वारा अनुदित है? यानी जो ढहते विश्वास कहानी है वह किसके द्वारा अनुवाद किया गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए राजेंद्र प्रसाद मिश्र। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद मिश्र। ढहते विश्वास कहानी को अनुवाद करने वाले हैं राजेंद्र प्रसाद मिश्र। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, ढहते विश्वास के रचयिता है यानी ढहते विश्वास से वह किसके द्वारा लिखा गया है कहानी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी सातकोड़ी होता। इस कहानी के रचयिता है सातकोड़ी होता, लेकिन इस कहानी को अनुवाद करने वाले हैं राजेंद्र प्रसाद मिश्र। आप इसको बढ़िया से याद कीजिएगा, रचयिता है सातकोड़ी होता और अनुवाद करने वाले हैं राजेंद्र प्रसाद मिश्र। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, माँ कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? यानी जो माँ कहानी हमारे पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी ईश्वर पेटलीकर। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा ईश्वर पेटलीकर। माँ कहानी ईश्वर पेटलीकर द्वारा लिखा गया है। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मंगू की माँ की कितनी संतानें थी? यानी जो हमारे माँ कहानी में जो दिया हुआ है उसमें मंगू की जो माँ है उसकी कितने संतान थी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी तीन। मंगू की माँ की तीन संतानें थी। अगर आपको इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मंगू को छोड़कर उसकी माँ की कितनी संतानें थी, तो हो जाएगा दो। लेकिन यहाँ पर मंगू उंगू को छोड़कर नहीं बोल रहा है, सिर्फ वो बोल रहा है इसमें मंगू की माँ की कितनी संतानें थी, यानी इसको भी मिला देंगे, यानी तीन थी। मंगू की माँ की संतानें तीन थी। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, मंगू जन्म से ही क्या थी? यानी जो मंगू थी वह जन्म से ही क्या थी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी पागल और गूंगी। मंगू जो थी वह बचपन से ही पागल थी और गूंगी थी। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, पाती को कौन सा रोग था? यानी इस यहाँ पे जो नगर कहानी में जो पापपति पात्र है उसको कौन सा रोग था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी मेनिनजाइटिस से। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा मेनिनजाइटिस से। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? यानी जो नगर कहानी है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी सुजाता। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा सुजाता। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, नगर कहानी किस भाषा से अनुदित है? सॉरी, यहाँ पर होगा से, यानी जो नगर कहानी जो है वह किस भाषा से अनुवाद किया गया है? इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी हो जाएगा तमिल। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, पापति की उम्र क्या थी? यानी पापति कितने वर्ष की थी? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी बारह वर्ष की थी। पापति बारह वर्ष की थी। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा बारह वर्ष। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी के कहानीकार कौन है? यानी जो हमारे पाठ्य पुस्तक में धरती कब तक घूमेगी कहानी जो दिया गया है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी सांवर दैया। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी हो जाएगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित है? सॉरी, यहाँ पर होगा से, ये सभी क्वेश्चन में इसी तरह हो गया है, ये मिस्टेक से हो गया है, इसके लिए सॉरी। यानी कि जो धरती कब तक घूमेगी वह किस भाषा से अनुवाद किया गया है? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थानी भाषा। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी हो जाएगा राजस्थानी। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। इसमें हमारा अगला क्वेश्चन है, सीता के बेटों ने सीता को कितने रुपया माहवारी देने का निर्णय लिया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए पचास रुपया। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए पचास रुपया। तो यह हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो thanks for watching this video. I hope आप लोगों ने इन सभी क्वेश्चनों को याद कर लिया होगा। अगर नहीं किए होंगे तो इसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि इस बार एग्जाम में यही आने वाला है। तो अगर आप अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो thanks for watching this video.